आज हम लोग समझेंगे laws of exponents for real numbers, यानी कि भाई कोई रियल नंबर है जिसमें एक बेस है, एक एक्सपोनेंट है, तो उनके साथ हम लोग क्या-क्या लॉज हमारे पास में हैं जिनसे हम उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। तो हमारे पास बेसिकली चार लॉज हैं। पहला लॉ क्या कहता है? पहला लॉ ये कहता है कि भाई कोई भी दो नंबर है जिनका बेस सेम है, क्या है, ए ए है दोनों का बेस है ना, और पावर्स अलग-अलग है, यानी एक की तो पावर है एम और दूसरे की है एन। तो ऐसे को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बेस को रखते हैं और दोनों के पावर्स को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं, यानी A to the power M plus N कर देते हैं। इस तरह से हम इसे सॉल्व करते हैं। दूसरा लॉ कहता है कि अगर दो नंबर्स डिवाइड में हैं, दोनों का बेस सेम है और पावर्स अलग-अलग हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, दोनों की पावर्स को सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। तीसरा लॉ कहता है कि अगर a to the power m है और उस पूरे की पावर अगर एन दी हुई है, तो हम लोग इन दोनों पावर्स को एम और एन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं। कोई भी दो नंबर्स हैं जिनकी पावर सेम है लेकिन बेस क्या है, अलग-अलग हैं, तो हम क्या करते हैं, बेस को मल्टीप्लाई कर देते हैं और पावर को कॉमन ले लेते हैं। तो अब इन चारों लॉज की हेल्प से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो ये एग्जाम्पल नंबर 21 है NCERT बुक से, जिसमें हमें कहा है कि इन सभी नंबर्स को हमें सिंप्लीफाई करना है। तो कैसे करेंगे, पहला क्वेश्चन लेते हैं। चलो, तो पहला क्वेश्चन है कि two to the power two by three into two to the power one by three. अब देखो दोनों का बेस सेम है, टू है इसमें भी और इसमें भी टू है, लेकिन दोनों के पावर अलग-अलग हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये वाला लॉ यूज़ करेंगे। इस लॉ के अकॉर्डिंग हमें क्या लिखूंगी, two to the power two by three plus one by three. Simple है, क्या हो जाएगा, two to the power three by three यानी कि टू टू दी पावर वन, जो कि टू के ही इक्वल होती है। हमने इसे क्या कर दिया, सिंप्लीफाई कर दिया। इसी तरह अब देखेंगे सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन के अंदर हमें दिया है three to the power one upon five और इस पूरे की पावर क्या है, फोर है। तो मैंने क्या बताया कि जब एक नंबर की पावर दी है और उस पूरे नंबर की भी एक पावर दी होती है तो हम लोग दोनों पावर्स को मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो कैसे करेंगे, three to the power one by five into में फोर, ऐसे कर देंगे हम लोग, तो क्या हो जाएगा, three to the power four by five. अब नेक्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन के अंदर मुझे दे रखा है, थर्ड क्वेश्चन है seven to the power one upon five upon में seven to the power one upon three. तो मैं ये वाला लॉ यूज़ कर सकती हूँ जब दो नंबर्स डिवाइड में हैं जिनका बेस सेम है लेकिन एक्सपोनेंट क्या है, अलग-अलग है। तो मैं क्या करूँगी, मैं लिखूँगी seven to the power one upon five minus one upon three. ठीक है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, seven to the power माइनस टू बाई फिफ्टीन। ये हुआ इसका आंसर। अब लास्ट क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन के अंदर हमें दिया हुआ है thirteen to the power one upon five into में seventeen to the power one upon five. अब देखो यहाँ पे क्या है, दो नंबर्स हैं जिनकी पावर तो क्या है सेम है, one upon five one upon five, लेकिन बेस अलग अलग है। तो यहाँ पे ये वाला लॉ यूज़ करेंगे। तो हम क्या कर देंगे, थर्टीन इंटू सेवनटीन और उसकी पूरे की power one upon five. Thirteen into seventeen कितना हो जाएगा, टू ट्वेंटी वन हो जाएगा, to the power one upon five. ये हो गया इसका आंसर। अब हमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और दे रखा है कि किसी भी नंबर, मान लो ए मेरा एक नंबर है, है ना, ए क्या है, एक नंबर है, और इसका nth root मैं निकालती हूँ, है ना, मुझे ऐसे दे रखा है कि भाई इसका nth root आप निकालो। एन क्या हो सकता है, एन कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है। तो उसको मैं किस तरह लिख सकती हूँ, मैं उसे इसी के चीज़ को लिख सकती हूँ a to the power one upon n करके। मान लो मुझे ए का स्क्वायर रूट निकालना है तो मैं इसे कैसे लिखूँगी, a to the power one upon two, या फिर क्यूब रूट निकालना है तो इसे लिखूँगी a to the power one upon three. आई बात समझ। अब सॉल्व कर लेते हैं Exercise 1.6। तो चलो Exercise 1.6 का क्वेश्चन नंबर वन है कि फाइंड, इन सब नंबर की वैल्यू निकालनी है हमें बेसिकली, ठीक है। चलो फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन तो देखते ही सॉल्व हो गया, sixty four to the power one upon two. अब मैंने क्या कहा था कि हम लोग स्क्वायर रूट को इस तरह लिख सकते हैं, इस फॉर्म को भी तो हम लोग इस तरह लिख सकते हैं। इसका मतलब क्या है, ये है स्क्वायर रूट ऑफ सिक्सटी फोर, क्या होता है एट, आगे answer. Second, thirty two to the power one upon five, thirty two to the power one upon five का मतलब हमें फिफ्थ रूट निकालना है इसका, यानी कि हमें निकालना है थर्टी टू का फिफ्थ रूट। तो ज़रा निकालो, कैसे निकालते हैं भाई, क्या आएगा, आएगा वैल्यू टू, ठीक है। थर्ड थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है कि one twenty five to the power one by three, इसका मतलब मुझे वन ट्वेंटी फाइव का क्या निकालना है, क्यूब रूट निकालना है। क्या होता है वन ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट, फाइव। हो गया सॉल्व। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि हमें इन टाइप्स के नंबर्स की वैल्यू फाइंड करनी है। सबसे पहले देखो फर्स्ट क्वेश्चन है nine to the power three by two. अब ये थ्री बाय टू पावर है, हमें समझ में नहीं आ रहा है कि भाई ये वैल्यू कैसे निकाली जाएगी। तो क्या करेंगे हम लोग, हम लोग करेंगे ये कि नाइन की पावर थ्री बाय टू को मैं और क्या लिख सकती हूँ, थ्री इंटू वन बाई टू लिख सकती हूँ।
वापस मल्टीप्लाई करो, थ्री बाई टू ही आएगी वैल्यू। ठीक है, अब देखो, अब हम क्या कौन सी वाली प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे, हम करेंगे ये वाली प्रॉपर्टी यूज़। प्रॉपर्टी का नाम है कि अगर मुझे दे दिया जाए a to the power m और इस पूरे की पावर हो n, तो मैं उसे लिख सकती हूँ a to the power m into n। तो यहाँ मान लो मेरा जो m है वो है थ्री और n है मेरा वन अपॉन टू। तो मैं इसे कैसे लिख सकती हूँ, तो मैं क्या कर सकती हूँ, मैं दो चीज़ें कर सकती हूँ। देखो, पहली तो ये कि मैं पहला नाइन का क्यूब निकालूँ और फिर उसका स्क्वायर रूट निकालूँ। मैं क्या करूँगी, मैं पहले नाइन का स्क्वायर रूट निकालूँगी। कैसे, मैं करूँगी nine to the power one by two और इस पूरे की पावर करूँगी थ्री। अब नाइन की पावर वन बाई टू यानी नाइन का स्क्वायर रूट क्या होता है भाई, नाइन का स्क्वायर रूट होता है थ्री और थ्री का निकालो अब क्यूब, तो थ्री का क्यूब कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन। ऐसे हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। ये जो एक पावर दी हुई थी इसको हमने दो फॉर्म में स्प्लिट किया और ये वाली जो प्रॉपर्टी है ये वाली ये लगाई। तो मोस्टली ऐसे क्वेश्चंस के अंदर ये वाली प्रॉपर्टी सबसे ज़्यादा काम में आती है, तो इसको एकदम अच्छे से याद रखें। सेकंड क्वेश्चन करते हैं, चलो। तो सेकंड क्वेश्चन दिया हुआ है कि thirty two to the power two by five. तो यहाँ भी मैं क्या करूँगी, मैं इस पावर को स्प्लिट करूँगी दो पार्ट्स में। कैसे, थर्टी टू की पावर में क्या लिख दूँगी, two into one upon five, और वापस से वही प्रॉपर्टी यूज़ करूँगी। कौन सी property, a to the power m की होल पावर एन को हम लिख सकते हैं a to the power m into n. इस प्रॉपर्टी को फिर से यूज़ करो। तो मैं क्या कर सकती हूँ, मैं पहले कर सकती हूँ thirty two to the power one upon five और इस पूरे की पावर टू। अब मैंने बताया थर्टी टू की पावर वन अपॉन फाइव किसके इक्वल होती है, टू के इक्वल, और फिर इसका क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो क्या वैल्यू आएगी, फोर आएगी वैल्यू। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लो चलो फिर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि sixteen to the power three by four, अब इसे स्प्लिट करो। सिक्सटीन की पावर में क्या लिखूंगी, three into one by four. पहले सिक्सटीन की पावर निकाल लेते हैं वन बाय फोर और फिर इसकी पावर निकाल लेते हैं थ्री। ठीक है, सिक्सटीन की पावर वन बाय फोर की वैल्यू होती है टू, यानी फोर्थ रूट जो है सिक्सटीन का वो टू होता है। Two into two into two into two sixteen होता है, यानी सिक्सटीन का फोर्थ रूट क्या हो गया, टू हो गया। और फिर उसका निकालो क्यूब, क्या आ जाएगी वैल्यू, एट। सिंपल से सिंपल क्वेश्चंस हैं ये, इससे सिंपल क्वेश्चन हो ही क्या सकते हैं, सोचो। लास्ट क्वेश्चन है कि सिंप्लीफाई करना है हमें इन नंबर्स को, तो ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन हो गया। फर्स्ट क्वेश्चन देखो, two to the power two by three into में two to the power one by five. क्या करेंगे, बेस सेम है तो पावर क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। चलो ठीक है, two to the power two by three plus one by five कर लो ऐड, तो टू टू दी पावर क्या हो जाएगा, थर्टीन बाई फिफ्टीन। ये हो गया आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि one upon three to the power three की होल पावर है सेवन, तो क्या करेंगे? जब किसी एक नंबर की पावर हो और उसके होल में भी पावर हो तो हम दोनों पावर्स को क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर लेते हैं। कैसे करेंगे? तो one to the power seven upon में three to the power three into seven. अब वन की पावर सेवन तो वन ही होगा, तो वन अपॉन में three to the power three into seven यानी three to the power twenty one, आ गया आंसर। अब मुझे नहीं लगता लास्ट के दो क्वेश्चन समझना बिल्कुल भी मुश्किल होने वाला है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस हैं। तो ये जो चैप्टर है Number system सक्सेसफुली हो गया कंप्लीट, ठीक है। अब नेक्स्ट वीडियो में क्या करेंगे हम लोग, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे एमसीक्यूज़ इस चैप्टर से रिलेटेड, और उसके बाद फिर हम लोग अपने अगले चैप्टर की तरफ मुड़ जाएंगे। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ साथ में क्लास नाइन की जो केमिस्ट्री की क्लासेस चल रही हैं उन्हें भी देखना और पढ़ते रहना। Thank you so much.